Welcome to Bal Govindam app. पाठ दस, द्वित्व व्यंजन। तो बच्चों, आज हम द्वित्व व्यंजन क्या होता है उसके बारे में समझेंगे। दो समान व्यंजन जब एक साथ आए तो पहला वर्ण भिन्न रूप में लिखा जाता है। जैसे दो समान एक जैसे ही है, क क, एक साथ आए, दोनों को साथ साथ में लिखा हमने प्लस करके, पहला वर्ण भिन्न रूप में लिखा जाता है। अब पहला वर्ण है उस क के नीचे देखो हमने हल चिन्ह लगाया है, तो भिन्न मतलब कि अलग तरीके से लिखा गया है ना, तो पहला वर्ण भिन्न रूप में लिखा जाता है। तो क के नीचे हलंत लग गया प्लस क। जैसे कि मैंने मेरे पहले वीडियो में आपको बताया था, क के नीचे जैसे हलंत लग गया तो इसकी जो ये घुंडी है ये हट जाती है, तो ये क आधा हो जाता है। देखो आधा हो गया ना। तो पहला जो भिन्न रूप, भिन्न मतलब अलग रूप में आधा कर दिया, तो क और क कर दिया तो आधा क और क, इसका शब्द बन गया मक्का। ठीक इसी तरह ग के नीचे हलंत प्लस ग तो चुग्गा, च इसके नीचे हलंत फिर पूरा च, तो ये च आधा और पूरा च बन गया सच्चा, बच्चा, है ना। ठीक इसी तरह ट के नीचे हलंत प्लस ट पूरा लिखा हमने तो ये बन गया मिट्टी। त के नीचे हल चिन्ह प्लस त तो ये बन गया कुत्ता। प के नीचे हल चिन्ह प्लस प तो चप्पल। म के नीचे हल चिन्ह प्लस म चम्मच। ल के नीचे हल चिन्ह प्लस ल तो बिल्ली। तो बच्चों ये तो हो गया द्वित्व व्यंजन। अब इसके अभ्यास के जो प्रश्न हैं वो आपको अपनी पुस्तक में करने हैं। अभ्यास पुस्तिका में जो करना होगा उसका मैं आपको पीडीएफ सेंड करूंगी, आप उसको देख के अपनी अभ्यास पुस्तिका में भी कार्य पूरा करना। दिए गए चित्रों के नाम बॉक्स में से ढूंढकर लिखिए। गुब्बारा, चप्पल, मक्का, कुत्ता, बच्चा, बिल्ली, इन सब में द्वित्व व्यंजन है। तो मक्का, बच्चा, कुत्ता, गुब्बारा, चप्पल, बिल्ली। अब प्रश्न दूसरा है, उचित शब्द छांटिए और वाक्य पूरे कीजिए। पैर की मिट्टी या मट्टी, तो मिट्टी, मिट्टी साफ करो। पापा मुझे एक गुड्डा या गुड्ड, तो गुड्डा चाहिए। वह पिल्ला या चिल्ला, तो वह पिल्ला डर गया। यह धब्बा या अब्बा, तो यहाँ हम धब्बा लिखेंगे, यह धब्बा कहाँ से लगा लाया। तो ये आपको अपनी अभ्यास पुस्तिका में करना है। धन्यवाद।